आयोध्या में मंदिर के सिलान्यास को लेकर लगातार ये कहा जा रहा है कि परधान मंतरी नरेंद्र मोधी को निमंत्रन दिया जाए और वो सिलान्यास के लिए अयोध्या है लेकिन इस कोरोना संकट में अभी तक इस तरीके की कोई ख़बर कन्फर्म नहीं हुई अयोध्या में जो राम जन भूमी तेर्ट छेतर ट्रस्ट है उसके प्रेसिडेंट है महंत निर्ट गोपाल दास उनके स्पोक्स परसन महंत कमन निर्ट अंदास ने कहा है कि अगर प्रधान मंति नरेंदर मोधी अयोध्या आते तो अच्छी बात होती है मरा जी सिर्थाम जन भूमी निर्माण के लिए किस प्रकार से टेजी लानी के लिए उत्या कार किया जा रहा है और राम मंदिर निर्मान से पहले किस तरह की अबगिरान लेती है और क्या आगे का प्लान है? मंदिर निर्मान की सारी तैयारी तुए है, कोई कमी नहीं है. दोग इक्षा है, एक बार प्रसान में की लिए हो जाएं, निर्मान कारे कारा दोगाता है. नहीं भूम पुजनत पुजनत इत्याद की बाद, तीन महीने से बराबर, वाँ भूम पुजनत योग्य हमन चल्ड़ा है, उसके नहीं कोई कमी नहीं, पुजापाद की तुजाए हो रहा है. रहा मंदर निमाल के लिए जो इसके लिए एक इंपोर्टेंट बैठक कब होनी है, और इसके लिए क्या ताहरी की गई है? अधारा तारीक बैठक होगी अधारा जुलाई, कहां पर यह बैठक होगी कोई को निस्वे सामिल होगे? अधारा निस्ट हो जाएगा कराओगी लेकिन अजुध्या में इस बैठक होगी. रहा मंदिर निर्मान से पहले किस तरह की अभुगिरण लेती है, क्या आगे का प्लान है? मंदिर निर्मान की सारी तयारी तुनी है, कोई कमी नहीं है. रही भूम पुजनत पुजनत इत्याद की बार, तीन महीने से बराबर, वाँ भूम पुजन योग के हमन चल रहा है. इसके कोई कमी नहीं, पुजा पार्ट की नित्य हो रहा है. रह मंदिर निर्मान के लिए जो इसके लिए एक इंपॉर्टेंट बैठक कभ होनी है, और इसके लिए क्या तारी की गई है? किस तरह से क्या क्या इसमें क्या बाते हैं? इसमें क्या बाते हैं? 18 जुलाई? कहां पर यह बैठक होगी कौंगोने समय सामिलोंगे? इसमें के निशित हो जाएगा कहा होगी? किस निशित बाते हैं और भूमोन पूजन को लेकर के खुछ तहारी होगी है? आपको बता दें कि 18 जुलाई को इस ट्रस्ट के मेंबर्स की एक मीटिंग होनी है जिसके बाद यह तै होगा कि राम मंदिर निर्मान का कारी कैसे आगे बरहेगा कौन सिला न्यास करेगा और स्टेप बाइ स्टेप में यह काम कैसे आगे बरहेगा और एक मंदिर का निर्मान होगा आपको बता दें इसके लिए लगातार यह कहा जा रहा है कि परधान मंतिर नरेंदर मोदी आ सकते हैं हालां कि अभी तक ना तो कोई फॉर्मल इंविटेशन की बात कही गई है और ना ही परधान मंतिर के आफिस की तरफ से किसी तरीके का कनफर्मेशन दिया गया है